नमस्कार साथियों, welcome to Rpsc exams YouTube channel. साथियों, मनोविज्ञान का मॉडल पेपर दो इस वीडियो में अपन करेंगे। संपूर्ण पाठ्यक्रम और रीट पैटर्न के ऊपर यह आधारित अपना मॉडल पेपर रहेगा, जिसमें तीस प्रश्न रहेंगे। और साथियों, तीस प्रश्नों में से आपके कितने सही हो ये ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। आपको पेपर कैसा लगा यह भी बताइएगा। और साथियों, पेपर करने के बाद आपको डिसाइड करना है कि चैनल से जुड़िएगा या नहीं। बाकी एक बात आपको बताना चाहूँगा कि मेरा कोई भी मॉडल पेपर आप कर लो, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा, आपका कॉन्फिडेंस कभी डाउन नहीं होगा, क्योंकि बिल्कुल एग्जाम पैटर्न के हिसाब से मैं पेपर बनाता हूँ। बाकी यूट्यूब पे पेपर्स बहुत ज़्यादा बनाने वाले हैं और ऐसे पेपर भी बनाते हैं कि बीस में से पाँच सात भी सही नहीं होते आपके, लेकिन उससे कॉन्फिडेंस डाउन होगा, न ऐसे प्रश्न आएंगे न बात। तो ऐसे पेपर्स को छोड़िए और आपको वह पेपर करना चाहिए, चाहे आप मेरे से करें चाहे किसी से भी करें, वो पेपर करो जिसमें आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो, क्योंकि सारा खेल जो है वो कॉन्फिडेंस का है, बाकी कुछ भी नहीं है मित्रों। इसमें पढ़ते सब लोग हैं, कॉन्फिडेंस होगा वो जीतेगा। पहला आपका प्रश्न है, बहिर्मुखी विद्यार्थी अंतर्मुखी विद्यार्थी से किस विशेषता के आधार पर भिन्न होता है? बिल्कुल आने योग्य प्रश्न है। पहला प्रश्न आपका ऑप्शन है कि मजबूत भावनाएं, पसंदगी नापसंदगी। दूसरा, मन ही मन परेशान होने की अपेक्षा अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करता है। तीसरा, अपने बौद्धिक कार्यों में डूबा रहता है। और चौथा, बोलने की अपेक्षा लिखने में बेहतर होता है। तो बहिर्मुखी विद्यार्थी पूछा है, ठीक है, बहिर्मुखी विद्यार्थी किस प्रकार से भिन्न है? तो साथियों, मन ही मन में परेशान नहीं होता, वो अपनी भावनाओं को व्यक्त करता है। ऑप्शन नंबर दो सही होगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से एक व्यक्तित्व का चरित्रगत लक्षण नहीं है। यह सुसंगत तथा सतत है। दूसरा, यह अनोखा और विशिष्ट है। यह ज्ञानात्मक और भावात्मक घटक को प्रभावित करता है। और चार, यह स्थिर है। तो देखिए, व्यक्तित्व का चरित्रगत लक्षण नहीं है, तो बाकी तो सारे ऑप्शन एक से लेकर के तीन तक चरित्रगत लक्षण ही होंगे, है ना। लेकिन ऑप्शन चार गलत है बिल्कुल, यह स्थिर है। व्यक्तित्व कभी भी स्थिर नहीं होता, ठीक है। व्यक्तित्व जो चरित्रगत लक्षण है भाई, चरित्र व्यक्ति का कभी भी स्थिर नहीं है, यानी कि हमेशा जरूरी थोड़ी एक व्यक्ति एक व्यक्ति सॉरी एक व्यक्ति आज अच्छा है, कल हो सकता है वो किसी भी कारण से ऐसी कोई घटना हो जाए जिसकी वजह से वो कुछ भी गलत कर दे, है ना। तो चरित्र जो वो स्थिर नहीं है साथियों। तो ऑप्शन चार, व्यक्तित्व का जो चरित्रगत लक्षण है वो कभी भी स्थिर नहीं हो सकता। तो ऑप्शन चार यहाँ पे मित्रों सही आंसर आपका रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा आपका प्रश्न, निम्न में से कौन सी पिछड़े हुए बालकों की विशेषता नहीं है? ठीक है, याद रखिएगा, नहीं शब्द को ध्यान में रखना आपको यहाँ पे, नहीं है ये पूछा है। अपनी प्रकृति पदत प्रदत्त योग्यताओं से कम स्तर की शैक्षिक उपलब्धि का प्रदर्शन करते हैं, तो ये बात तो बिल्कुल सही है, विशेषता है ये तो। दूसरा, सामान्य विद्यालयी कार्य के साथ गति नहीं रख पाते, ये भी सही है, पिछड़ जाते हैं बच्चे, अपनी आयु के बालकों से काफ़ी पिछड़ जाते हैं, ये बात भी ठीक है। कम बुद्धि के होते हैं, ये ऐसा नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर चार होगा, पिछड़े बालक जरूरी नहीं है कि वो कम बुद्धि का हो, किसी भी कारण से बच्चा पढ़ाई में पीछे रह सकता है। हो सकता है वो सामान्य बुद्धि का बालक हो और जो वो लंबी बीमारी से ग्रसित हो गया और छः महीने बाद स्कूल गया तो वो पिछड़ तो गया, पिछड़ तो वो गया है, लेकिन क्या उसकी बुद्धि कम हुई है? नहीं हुई है। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा। चलिए मित्रों, चौथा आपका प्रश्न, निम्न में से कौन सा तरीका प्रत्यक्ष समायोजन का है? प्रक्षेपण, दमन, प्रतिगमन या लक्ष्यों का प्रतिस्थापन। साथियों, समायोजन की प्रत्यक्ष विधियों में कौन कौन सी विधियां आती हैं? देखिए एक ही विधि है, उसमें अपन वैसे उसमें चार पांच पॉइंट्स हैं, ठीक है, चार पांच तरीके हैं जो प्रत्यक्ष रूप से अपन जिसमें कर सकते हैं कि लक्ष्यों का प्रतिस्थापन कर दें या लक्ष्य मतलब अपने प्राप्त करने की जो विधि है वो अपन चेंज कर दें, है ना। तो ये डायरेक्ट वे हो गए आपके समायोजन करने के, ठीक है। तो ऑप्शन चार यहाँ पे आपका आंसर होगा। बाकी प्रक्षेपण, दमन और प्रतिगमन साथियों, ठीक है, दमन अपनी भावनाओं एक प्रकार से जो गलत भावना उनको दबा देना, प्रक्षेपण यानी कि अपना दोष दूसरे पे मंड देना, प्रतिगमन यानी कि एक प्रकार से बच्चे के जैसे जैसे वयस्क व्यक्ति का बच्चे की तरह व्यवहार, ये प्रतिगमन हो गया। तो ये सारे के सारे अप्रत्यक्ष तरीके हैं समायोजन करने के, लेकिन ऑप्शन चार बिल्कुल प्रत्यक्ष तरीका होगा, ऑप्शन चार यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला प्रश्न मित्रों, सृजनशीलता के पोषण के लिए अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? तो सृजनशीलता के पोषण की बात यहाँ पे की जा रही है। सृजनशीलता यानी क्रिएटिविटी, बच्चे में क्रिएटिविटी बनी रहे, इसके लिए अध्यापक को कौन सी विधि जो वो काम में लेनी चाहिए? क्या दृश्य सर्वे सामग्री, क्या पाठ्यांशों की विधि या ब्रेन स्ट्रॉमिंग विचारावेश की विधि? ब्रेन स्ट्रॉमिंग विधि सबसे बेहतर होती है सृजनशीलता के पोषण के लिए, उसको बनाए रखने के लिए, क्योंकि बच्चा इसमें खुद करके सीखता है, विचार करता है साथियों इसमें बहुत ज़्यादा। तो निश्चित रूप से आंसर नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। उम्मीद है बहुत आसानी से आप लोग कर रहे होंगे और देखिए सारे प्रश्न परीक्षाओं में आने योग्य प्रश्न है। अगला आपका प्रश्न छठा, पृथक कक्षाओं एवं संवर्धन पाठ्यक्रम का प्रयोग शिक्षा के लिए किया जाता है। प्रतिभाशाली बालकों के लिए, निम्न शैक्षिक उपलब्धि बालकों के लिए, तीसरा ऑप्शन प्रतिभाशाली और शैक्षिक उपलब्धि बालकों के लिए, ठीक है, यहाँ पे निम्न आएगा साथ में, प्रतिभाशाली के साथ साथ निम्न शैक्षिक उपलब्धि बालकों के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए साथियों, पृथक कक्षा हो, संवर्धन पाठ्यक्रम हो, ये सारे के सारे किए जाते हैं केवल प्रतिभाशाली बालक के लिए, ठीक है, याद रखिएगा। डे सेंटर वगैरह, ठीक है, ये भी प्रतिभाशाली बालक के लिए होते हैं। पृथक से शैक्षिक संस्थाएं भी प्रतिभाशाली बालकों के लिए होती हैं, ठीक है। निम्न शैक्षिक बुद्धि के जो बालक हैं उनको निश्चित रूप से साथियों आपके जो सामान्य विद्यालय उसी में शिक्षा दी जाती है, लेकिन पृथक से कुछ करना है तो वो प्रतिभाशाली के लिए किया जाएगा। ऑप्शन एक यहाँ पे मित्रों सही आंसर आपका रहेगा, ठीक है, अवनी में भी ये दे रखा बहुत अच्छी से। अगला आपका प्रश्न है सातवां प्रश्न की शैक्षिक समस्याओं से ग्रस्त बालकों को किस समस्या का सामना करना पड़ता है? कान व उससे जुड़ी नसों का सही प्रकार से काम नहीं करना, तो ये तो आपका एक एजुकेशनल प्रॉब्लम नहीं है, ये आपकी शारीरिक फिजिकल है, है ना। भाषा के बोलने में असामान्यता का होना, ये बिल्कुल, ये भाषा के बोलने में असामान्यता का होना ये आपका पढ़ाई से संबंधित ही होगा, तो ऑप्शन दो इसका सही आंसर है मित्रों। बाकी मानसिक सक्रियता का कम होना ये भी आपका जो है वो शारीरिक होगा।
व्यवहारिक और सामाजिक, तो ये समाज से जुड़ा हुआ होगा, तो ऑप्शन दो सही होगा यहाँ पे। चलिए अगला प्रश्न आपका, अधिगम निर्योग्यता वाले बालकों में प्रक्रमण संबंधी निम्न में से किस प्रकार की कमी पाई जाती है? एक, संस्थाओं संबंधी सूचनाओं को याद करने में समय व दिशा की कम समझ। दूसरा, प्राय अत्यधिक सक्रिय व्यवहार। तीसरा, मांसपेशियों पर कम नियंत्रण। चौथा है कम मानसिक सक्रियता। तो देखिए अधिगम निर्योग्यता वाले यानी अधिगम को जो ग्रहण नहीं कर पाते जो बच्चे अच्छे से, उनमें प्रक्रमण संबंधी निम्न में से किस प्रकार की कमी पाई जाती है? प्रक्रमण यानी कि सूचनाओं को एक प्रकार से याद करने वाली जो चीज़ें होती है ना, ध्यान में रखने वाली चीज़ें, ठीक है, वो इन बच्चों में कम कम होती हैं। तो ऑप्शन नंबर एक ही सही होगा यहाँ पे, संस्थाओं संबंधी सूचनाओं को याद करने में समय व एवं दिशा की कम समझ जो है वो इन बच्चों में होती है। तो ऑप्शन एक यहाँ पे मित्रों आप आपका जो है वो आंसर जो है वो रहेगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, छात्र समूह में चर्चा कर समस्या का हल निकालने शिक्षा सुविधा प्रदाता की भूमिका में हो, यह उपागम है। सिस्टम उपागम, मल्टीमीडिया उपागम, निर्मितवाद उपागम या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए छात्र समूह में चर्चा कर समस्या का हल निकालें और शिक्षक भूमिका जो है वो, शिक्षक की जो भूमिका है वो सुविधादाता की जो है वो होनी चाहिए उसमें। तो ऐसे कौन सा उपागम है? तो वो आपका निर्मितवाद उपागम, ऑप्शन नंबर तीन मित्रों इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न, कबीर के दोहे याद कर लेने पर भी एक बालक की रहीम के दोहे याद करने की शक्ति में सुधार नहीं होने का निम्न में से प्रमुख कारण कौन सा है? दोनों स्थितियों में समानता होना, दूसरा नकारात्मक स्थानांतरण, तीसरा शून्य स्थानांतरण और चौथा है सकारात्मक स्थानांतरण। सकारात्मक होगा नहीं, क्यों नहीं होगा? देखिए यानी कि अगर एक कार्य जो अपन ने पहले किया वो कार्य अगर अपन जो अभी कार्य कर रहे हैं उसमें अगर मदद करे वो कार्य, तब तो वो सकारात्मक है। अगर कोई ना मदद करे ना रोके तो वो शून्य है, शून्य स्थानांतरण है। और अगर मतलब पहले जो किया गया कार्य वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है अभी अपन जो कार्य कर रहे हैं उसमें, तो वो नकारात्मक स्थानांतरण है। लेकिन साथियों यहाँ पे देखिए आंसर क्या होगा, शून्य स्थानांतरण होगा। ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। क्यों होगा? देखिए कबीर के दोहे याद कर लिए तो जो कबीर के दोहे हैं वो रहीम के दोहे याद करेंगे तो प्रॉब्लम थोड़ी क्रिएट करते हैं, वो प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे शून्य स्थानांतरण ही होगा, ठीक है भाई। रहीम के दोहे याद करने की शक्ति में सुधार नहीं होने, ठीक है भाई, कबीर के दोहे याद कर लिए फिर भी रहीम के दोहे याद करने की शक्ति में सुधार नहीं हो पा रहा है, तो कबीर के दोहे दोषी थोड़ी इस चीज़ में भाई, नहीं हो पा रहा तो नहीं हो रहा, हो पा रहा है, पहले भी उसको याद नहीं हो पा रहा था, अब भी नहीं हो पा रहा है, तो कबीर के दोहे तो कहीं पे उसको डिस्टर्ब नहीं कर रहे, तो शून्य स्थानांतरण यहाँ पे ऑप्शन नंबर तीन इसका उत्तर होगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न था, आने योग्य प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभिवर्ती का स्वरूप होता है, कैसा है अभिवर्ती का स्वरूप? मानसिक है, मूल्यांकनात्मक है, बौद्धिक है या आध्यात्मिक है? तो साथियों अभिवृत्ति का जो रहेगा वो आपका रहेगा आपका मूल्यांकनात्मक, ठीक है, मूल्यांकन करनी होगी। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही होगा, मानसिक, बौद्धिक या आध्यात्मिक ये नहीं होगा स्वरूप, इसका मूल्यांकनात्मक स्वरूप होता है आपकी अभिवृत्ति या मनोवृत्ति का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, एक सामाजिक अभिवृत्ति सामाजिक वस्तुओं के प्रति अनुक्रिया में निरंतर है, कथन किसका है? सेकार्ड का, फ्रोबेल का, जेम्स ड्रेवर का या कैंपबेल का? तो इसका आंसर होगा कैंपबेल। ध्यान रखिएगा इस प्रश्न को, हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं कथन, लेकिन पूछ लिया जाए तो थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आपका तेरहवां प्रश्न, रुचि होती है, जन्मजात होती है, अर्जित होती है, एक व दो दोनों या इनमें से कोई नहीं। प्यारे साथियों, जो रुचि होती है वह आपकी जन्मजात भी होती है और अर्जित भी होती है, तो उपरोक्त दोनों रहेगा। ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। यहाँ पे देखिए, जो एक प्रकार से अपन देखें कि रुचि जो है उसके दो प्रकार होते हैं, जन्मजात और अर्जित। जन्मजात में जैसे पढ़ना, सॉरी आपका पढ़ना नहीं, पढ़ना तो अर्जित है। जन्मजात रुचि के अंतर्गत देखें तो खाने खाने की रुचि, खाना खाने की रुचि हो गई, किसी चीज़ को संग्रह करने की रुचि हो गई, ये आपकी जन्मजात रुचि हैं। अर्जित में आपकी पढ़ने की रुचि हो गई, ये जन्म आपकी पढ़ने की रुचि हो गई, डांस करने की रुचि हो गई, क्रिकेट खेलने की रुचि हो गई, ये आपकी अर्जित रुचि है। तो जन्मजात भी होती है रुचि और अर्जित भी होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे सही आंसर होगा। इसी प्रकार साथियों एक अभियोग्यता आपकी होती है, अभियोग्यता है ना, अभियोग्यता जो है वो भी साथियों आपकी क्या होती है, जो है वो जन्मजात भी होती है और अर्जित भी होती है। और साथियों मेस्लो जो एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं मेस्लो, उन्होंने प्रेरकों के प्रकार में जो आपकी जो रुचि है, प्रेरकों के प्रकार में रुचि को साथियों जो मेस्लो ने क्या बताया आपका जो है <clears throat> इसको आपका अर्जित बताया रुचि को, ठीक है, अर्जित बताया रुचि को, ठीक है। मेस्लो ने जो है रुचि को क्या बताया है, अर्जित बताया साथियों। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है भाई। मेस्लो ने जो प्रेरकों का वर्गीकरण किया उसमें रुचि को अर्जित प्रेरक के अंतर्गत रखा, ठीक है मित्रों। चलिए यहाँ पे ऑप्शन तीन सही होगा। अगला आपका प्रश्न है, आदतें किसका प्रतिफल हैं? विचार का, सहज क्रिया का, अनुभव एवं अभ्यासों का या उपरोक्त सभी का? तो आदतें जो हैं, आदतें किससे निर्मित होती हैं? विचारों से होती हैं क्या? नहीं होती। सहज क्रिया से भी नहीं होंगी, सहज क्रिया से नहीं होंगी, लगातार उसके ऊपर अभ्यास चलता अगर रहे तो अपन को आदत हो, हो जाती है उस चीज़ की। तो अनुभव एवं अभ्यासों का ऑप्शन तीन यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। साथियों मेरे से ले लीजिए आप, वीडियो स्टार्टिंग में जब मैंने बनाना स्टार्ट किया था तब के वीडियो और आज के वीडियो में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। अभी मुझे इस चीज़ की आदत भी थोड़ी सी हो गई है और दूसरी चीज़ ये अभ्यास भी इसका हो गया है, तो अनुभव भी हो गया, अभ्यास भी हो गया, तो वीडियो ज़्यादा अच्छे अभी बन पा रहे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे आपका आंसर रहेगा। चाहे आप अपने ऊपर ले लीजिए, आपने पढ़ाई जब स्टार्ट की क्या आपकी यही स्थिति थी जो आज है? नहीं।
आज स्थिति बहुत बेहतर हो चुकी है, आपके अनुभव भी ज़्यादा हो चुके हैं, आपके अभ्यास भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, आपको पढ़ने की आदत भी हो चुकी है। पहले दिन क्या आदत हो जाती है? नहीं होती, वो अभ्यास और अनुभव से आती है। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे आपका आंसर जो वो साथियों इसमें रहेगा। अगला प्रश्न मित्रों कि क्रियात्मक अनुसंधान वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कार्यकर्ता अपनी समस्याओं को वैज्ञानिक रीति से अध्ययन करते हैं, जिसमें वे अपने निर्णयों और कार्यों का सही ढंग से निर्देशन, सुधार तथा मूल्यांकन कर सकें। कथन किसका है? स्टीफन एम कोरे का है। बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक ही सही होगा। नोट्स में आपको बहुत अच्छे से ये लिखा हुआ लिखाया हुआ है क्रियात्मक अनुसंधान में। चलिए अगला आपका प्रश्न, निष्पत्ति परीक्षणों का सबसे अधिक उपयोग होता है छात्र वर्गीकरण में, प्रेरकों में, अधिगम में या श्रेणी विभाजन में। देखिए इस प्रश्न के ऊपर बहुत ज़्यादा डाउट हो सकता है आप लोगों को, पहले ही क्लियर कर देता हूँ। इसका आंसर होगा अधिगम में। देखिए कैसे होगा, निष्पत्ति परीक्षण या उपलब्धि परीक्षण जो होता है साथियों, उपलब्धि जो परीक्षण आपका होगा उसी को निष्पत्ति परीक्षण बोलते हैं। संप्राप्ति परीक्षण भी, इस निष्पत्ति परीक्षण को संप्राप्ति परीक्षण भी बोला जाता है, उपलब्धि परीक्षण भी साथियों इसी को बोला जाता है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो अधिगम में इसका उपयोग होगा। अब देखिए साथियों, हालांकि अपन जब निष्पत्ति परीक्षण के उपयोग पढ़ते हैं तो छात्र वर्गीकरण भी दिया होता है और श्रेणी विभाजन भी दिया होता है, निश्चित रूप से मानता हूं इस बात को, लेकिन ये दोनों साथियों आपके अधिगम में ही शामिल हो जाएंगे। तो ऑप्शन तीन अगर अधिगम दिया हुआ है ऑप्शन में तो यही आंसर आपका रहेगा। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर तीन सही है यहाँ पे। सत्रहवां प्रश्न, शिक्षा में मूल्यांकन से तात्पर्य उस प्रक्रिया से है जिसमें शिक्षक पता लगाता है एक छात्रों की रुचि का, दो छात्रों के मानसिक स्तर का, तीन छात्रों के व्यवहार का, चार छात्रों की शैक्षिक उपलब्धि का। तो मूल्यांकन से क्या तात्पर्य है, मूल्यांकन में क्या करेगा? ठीक है, तो ऑप्शन सही जो रहेगा बिल्कुल यहाँ पे जो ऑप्शंस देखें तो उसमें ऑप्शन चार ही अपने को सही करना पड़ेगा। भाई देखिए, मूल्यांकन से तात्पर्य उस प्रक्रिया जिसमें शिक्षक पता लगाता है, किस चीज़ का पता लगाएगा, मूल्यांकन की बात है यहाँ पे, सतत और समग्र मूल्यांकन नहीं है, मूल्यांकन की बात है केवल। तो छात्रों की शैक्षिक उपलब्धि का पता लगाएगा, ऑप्शन नंबर चार ही इसका सही आंसर आपका जो है वो रहेगा। बाकी सारी चीज़ें भाई शैक्षिक उपलब्धि में मानसिक स्तर भी आ गया, छात्र का व्यवहार भी थोड़ा बहुत पता इसमें लग जाता है, ठीक है, ज़्यादा नहीं लग पाता लेकिन थोड़ा बहुत व्यवहार का भी पता इसमें लगता है। ठीक है, तो ऑप्शन चार यहाँ पे मित्रों सही आंसर आपका रहेगा। अगला आपका प्रश्न कि शिक्षकों के एक समूह द्वारा किए जाने वाला शिक्षण कार्य कहलाता है, तो समूह के द्वारा किया जाएगा तो दल शिक्षण कहलाएगा, निश्चित ही ऑप्शन तीन आंसर होगा। अगला प्रश्न, शिक्षण सिद्धांतों को अधिगम सिद्धांतों पर आधारित किया जा सकता है या कथन किसका है? तो शिक्षण सिद्धांतों को अधिगम सिद्धांतों पर आधारित किया जा सकता है, ये जो कथन है मित्रों ये आपके क्रोनबैक का है, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर होगा। तो दो कथन आपके हैं जो आपके शायद नहीं पढ़े हुए, इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये आपके लिए मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा रहेगा। हो सकता है ये प्रश्न आ जाए, कोई ज़रूरी नहीं है लेकिन आ सकता है, क्या पता आ जाए। चलिए बीसवां आपका प्रश्न, अध्यापक का व्यक्तित्व छात्र पर हावी रहता है, यह किस दृष्टिकोण का दोष है? ऐतिहासिक दृष्टिकोण, एकाधिकार दृष्टिकोण, स्व अनुदेशन दृष्टिकोण या उपयुक्त सभी। तो अध्यापक का व्यक्तित्व छात्र पर हावी रहता है साथियों, ये एकाधिकार दृष्टिकोण का है, ठीक है। एकाधिकार यानी एक ही व्यक्ति का अधिकार होगा, शिक्षक का ही अधिकार है वहां पे, तो ऑप्शन दो यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा सर्वोत्तम उदाहरण है कि प्रेरणा क्या है? एक, छात्र ए आगामी स्कूल वर्ष के बारे में भावुक है और अच्छा करना चाहता है। छात्र ब सक्रिय है, अपने गणित वर्ग में अच्छा करने के लिए उच्च लक्ष्य निर्धारित करता है, काफ़ी प्रयास के साथ बना रहता है, बहुत अच्छी बात है, बना रहना जरूरी है, और कक्षा में उच्चतम अंक प्राप्त भी कर लेता है। तीसरा ऑप्शन, छात्र स वह कार्य वह क्या पूरा करना चाहता है पर ध्यान निर, निर्देशित करने में अच्छा है। चार, छात्र द कड़ी मेहनत करती है, छात्रा द होगा फिर ये, हाँ, कड़ी मेहनत करती है, उसके शैक्षिक कार्य के बारे में सकारात्मक भावनाओं का अनुभव करती है। तो प्यारे साथियों, प्रेरणा का सर्वोत्तम उदाहरण है वो क्या होगा? यहाँ पे छात्र ब सक्रिय है, अपने गणित वर्ग में अच्छा करने के लिए उच्च लक्ष्य निर्धारित करता है और बना रहता है। साथियों, आप रीट का जो प्राप्त करने का जो उच्च लक्ष्य निर्धारित कर रखा आपने, उसके ऊपर बने रहना बहुत ज़रूरी है। काफ़ी बच्चे पढ़ाई स्टार्ट करते हैं इस हिसाब से, मतलब इस हिसाब से वो ग्राफ इस प्रकार से उनका चढ़ता है, पढ़ाई स्टार्ट करते हैं ज़बरदस्त तरीके से और एग्ज़ाम आते आते इस प्रकार से नीचे की ओर होने लगते हैं। और साथियों फिर एग्ज़ाम की डेट जब पास आती है तो ऊपर की ओर होने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर उस ऊंचाई पर नहीं पहुंच पाते जिस तक उन्होंने पहले पहुंच प्राप्त की थी। तो इस स्थिति को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है, इस स्थिति को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है मित्रों, तभी सफलता मिलती है। यूट्यूब पर आप मुझसे ले लीजिए, एक सब्सक्राइबर था तब बहुत खुशी हुई थी, उसके बाद एक हज़ार हुए, आज एक लाख सब्सक्राइबर हुए आप लोगों की वजह से आपके इस चैनल पर। लेकिन इसमें कड़ी मेहनत निश्चित रूप से शामिल है साथियों, ऐसे ये नहीं हो पाता। वैसे आपका बहुत अच्छा सहयोग रहा है, लेकिन फिर भी मेहनत बहुत ज़रूरी है, सतत प्रयास जो ज़रूरी है, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर दो मित्रों यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर आपका रहेगा। चलिए अगला प्रश्न, यदि बाह्य प्रेरणा एक अंत की युक्ति है तो आंतरिक प्रेरणा क्या है? एक शुरुआत है, अपने आप में एक अंत है, एक शुरुआती शुरुआत तथा अंत है, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। साथियों अपने आप में एक अंत होता है आंतरिक प्रेरणा। बाह्य प्रेरणा क्या है? एक शुरुआत की युक्ति है। भाई बाहर किसी चीज़ को अपन ने देखा और उससे अपन ने प्रेरणा हासिल की, यानी कि शुरुआत वहीं से हुई है प्रेरणा की। ये तो ए, मतलब एक प्रकार से देखें तो प्रेरणा वहाँ से शुरू हो गई और ख़त्म हो गई है ना। तो अंत की युक्ति बाह्य प्रेरणा को अपन मानते हैं, भाई अंत की युक्ति इसको माना जाता है। लेकिन आंतरिक प्रेरणा क्या है? वो अपने आप में ही क्या है, एक अंत होता है, अपने आप में क्या है, एक अंत है, अपने अंदर से प्रेरणा उठी और ख़त्म भी हो गई, ठीक है। तो वो अपने आप में प्रेरणा उठी है, बस वही उसका अंत है, प्रेरणा उठ गई, अंत हो गया उसका, है ना। उसके ऊपर अपन कार्य करेंगे अब। तो ऑप्शन नंबर दो सही होगा, ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर होगा, ठीक है। याद रखिएगा इसको, बहुत अच्छा प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका प्रश्न है, एक व्यवस्थित विज्ञान जो स्वयं और वातावरण के साथ समायोजन को प्राप्त करने के लिए नियम, कानून और सिद्धांत प्रदान करता है, क्या कहलाता है? अभिप्रेरणा, दिमागी आरोग्यता, अधिगम या द्वंद्व। तो एक व्यवस्थित विज्ञान जो वातावरण के साथ समायोजन को प्राप्त करने के लिए नियम, कानून, सिद्धांत करता है, वो दिमागी आरोग्यता है। दिमागी रूप से व्यक्ति अच्छा रहेगा तो समाज समायोजन आराम से कर पाएगा। ऑप्शन दो इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न, एक समायोजन तंत्र में अतीत, वर्तमान और प्रस्तावित व्यवहार के अनुमोदित कारणों में तार्किक और सामाजिक रूप से सोचना शामिल कहलाता है। प्रतिक्रमण, परिमयकरण, प्रतिगमन या दमन। तो होगा परिमयकरण। भाई एक समायोजन तंत्र में अतीत, वर्तमान और प्रस्तावित व्यवहार यानी भविष्य के बारे में अनुमोदित कारणों में तार्किक और सामाजिक रूप से सोचना, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल, इनसे संबंधित तार्किक और सामाजिक रूप से सोचना क्या कहलाएगा? परिमेयकरण कहलाएगा। याद रखिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है। चलिए अगला आपका प्रश्न है कि स्कूल की संगठनात्मक स्थापना छात्रों के अधिगम को प्रभावित करती है, यह पहलू उस श्रेणी से संबंधित है, क्रियात्मक कारक, मनोवैज्ञानिक कारक, सामाजिक कारक या अन्य कारक। तो इसमें आपका आंसर होगा सामाजिक कारक। स्कूल की संगठनात्मक स्थापना छात्रों के अधिगम को प्रभावित करेगी, तो ये जो अधिगम को प्रभावित करने वाला जो कारक है इसको किस श्रेणी में अपन रखेंगे? तो ये सामाजिक कारक होगा साथियों, मनोवैज्ञानिक भी नहीं है, क्रियात्मक भी नहीं है। संगठनात्मक स्थापना के बारे में, स्कूल की संगठनात्मक स्थापना तो निश्चित रूप से एक सामाजिक कारक ही होगा, तो ऑप्शन तीन इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्न स्थितियों में से कौन समायोजन को बढ़ावा देती है? तीव्र उत्सुकता, अपराधी का जुनूनी विचार, बीमारी का डर या न्यूरोटिक भय और चिंता से मुक्त। तो निम्न स्थितियों में से कौन समायोजन को बढ़ावा देती है, यह ध्यान में रखिएगा। कुसमायोजन को बढ़ावा देने वाली नहीं, कुसमायोजन को तो आपको बढ़ावा जो है वो एक प्रकार से तीव्र उत्सुकता भी देगी, अपराधी का जुनूनी विचार भी देगा, बीमारी का डर भी देगा, ये तो कुसमायोजन को बढ़ाएंगे। तीव्र उत्सुकता निश्चित रूप से साथियों कुसमायोजन को बढ़ाती है, ये याद रखिएगा। ऑप्शन ऊपर के तीनों जो वो समायोजन के लिए ठीक नहीं है। न्यूरोटिक भय और चिंता से, इन दोनों से अगर मुक्ति है तो निश्चित ही समायोजन को ये बढ़ावा देगी, तो ऑप्शन चार यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला प्रश्न, एक शिक्षक के रूप में आपने अपने छात्रों से हमारे जीवन पर प्रदूषण के प्रभाव को समझाते हुए एक निबंध लिखने के लिए कहा। इस कार्यभार से ब्लूम के वर्गीकरण के कौन से संज्ञानात्मक स्तर की व्याख्या की गई है? विश्लेषण, संप्रयोग, समझ और ज्ञान। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न और आसानी से कर सकती है। एक शिक्षक के रूप में आपने अपने छात्रों से हमारे जीवन पर प्रदूषण के प्रभाव को समझाते हुए एक निबंध लिखने को कहा। भाई आपने जो पहले समझा दिया, क्या समझा दिया? एक शिक्षक ने बच्चों को क्या समझा दिया कि प्रदूषण का क्या प्रभाव है अपने जीवन पर, और उसके बाद उसके ऊपर निबंध लिखने के लिए कहा, तो निश्चित रूप से ज्ञान का प्रयोग करना होगा, तो संप्रयोग ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न, शिक्षक के तौर पर आपने एक उपयुक्त परीक्षण और जांच सूची का उपयोग करके छात्र की बुद्धि, व्यक्तित्व तथा कक्षा व्यवहार के बारे में जानकारी एकत्रित की है, यह प्रक्रिया कहलाती है आकलन, मापन, मूल्यांकन या उपयुक्त सभी। तो आपने क्या किया, जांच सूची का उपयोग करके, है ना, ये विशेष है यहाँ पे ये पॉइंट, जांच सूची का उपयोग करके आपने बुद्धि, व्यक्तित्व तथा कक्षा व्यवहार के बारे में जाना है। जांच सूची का अगर उपयोग हो गया तो वो आकलन का विषय होगा। ऑप्शन नंबर एक मित्रों इसका आंसर जो है वो आपका रहेगा। चलिए अगला आपका प्रश्न, कौन सा प्रक्षेत्र ब्लूम के वर्गीकरण में नामित नहीं है? संज्ञानात्मक, क्रियात्मक, भावात्मक और मनोप्रेरणात्मक। तो यहाँ पे आपका आंसर जो होगा वो साथियों क्या होगा? देखिए क्रियात्मक और मनोप्रेरणात्मक एक ही बात है। तो वैसे आपका कौन सा प्रक्षेत्र ब्लूम के वर्गीकरण में नामित नहीं है, तो वो आपका जो मनोप्रेरणात्मक यहाँ पे बोर्ड ने एक प्रकार से पहले ठीक मान लिया था, लेकिन उसके बाद में इसमें बोनस अंक जो वो दिया गया था। क्यों? क्योंकि मनोप्रेरणात्मक और क्रियात्मक तो एक ही बात है, तो ये भी रहेगा। तो कोई सा भी ऑप्शन, चारों ही ऑप्शन सही है, सारे के सारे ब्लूम के क्षेत्र के वर्गीकरण में शामिल हैं, ठीक है, क्योंकि मनोप्रेरणात्मक भी क्रियात्मक ही है आपका, तो ऑप्शन यहाँ पे सारे ठीक हैं। तो अपन नामित नहीं है ये पूछा तो कोई सा भी ऑप्शन यहाँ पे अपना सही नहीं होगा, बाकी ऑप्शन सारे के सारे ब्लूम के वर्गीकरण के ही होंगे, तो बोनस अंक इसके ऊपर दिया गया था मित्रों। अगला आपका प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 ढांचे में मार्गदर्शक सिद्धांत नहीं है? एक स्कूल से बाहर जीवन को ज्ञान से जोड़ना, दूसरा ये तो है आपका परीक्षा को अधिक लचीला और कक्षा जीवन में एकत्रित एक एकीकृत करना, ये भी ठीक है। तीसरा अधिगम को रटना विधि को सुविधाजनक बनाना चाहिए, तो ऐसा नहीं है, रटना विधि के ऊपर तो बिल्कुल भी बल नहीं दिया जाता किसी में भी, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 में भी नहीं दिया गया, तो ऑप्शन तीन इसका आंसर होगा। और ये थे साथियों आपके 30 महत्वपूर्ण प्रश्न विज्ञान के अपने मॉडल पेपर नंबर दो के। साथियों ये सीरीज जो वो लगातार आपकी चलती रहेगी, बहुत अच्छे अच्छे मॉडल पेपर आपको मिलेंगे और आपको निश्चित ही इस चीज़ का फ़ायदा भी होगा। चलिए साथियों अपन मिलेंगे अगले वीडियो में। और साथियों अगर आप हमारे साइकोलॉजी के जो मॉडल पेपर की पीडीएफ, पिचपन मॉडल पेपर की पीडीएफ, जो पिचपन मॉडल पेपर में आपके जितने भी टॉपिक्स हैं रीट के सारे प्रीवियस ईयर प्रश्न उनमें शामिल हैं, अगर उसकी पीडीएफ आप लेना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, इंस्टा मोजो स्टोर का लिंक मिलेगा आपके मतलब अपने री Rpsc exams online store, ठीक है, इंस्टा मोजो स्टोर पे जाओगे तो वहाँ पे आपको साइंस और साइकोलॉजी इन दोनों के साइंस के इक्यावन मॉडल पेपर और आपके साइको के पचपन मॉडल पेपर की पीडीएफ मिल जाएगी, वो आप ले सकते हो। और फ्री में करना चाहते हो तो यूट्यूब पे सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, उनको आप फ्री में भी करना कर सकते हो, वही के सेम टू सेम क्वेश्चंस उसमें आपने पीडीएफ की मांग की इसलिए वो अवेलेबल वहाँ पे करवा दिए गए हैं। चलिए साथी, जो साथी नए जुड़े हैं चैनल से वो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में एक और शानदार मॉडल पेपर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।